पश्चिम बंगाल के बाद अब मेघालय में भी TMC गुंडागर्दी पर उतारू हो चुकी है। जी हां, अब मेघालय से बड़ी खबर है। मेघालय में मुख्यमंत्री का जो ऑफिस है उस पर भीड़ ने हमला किया है और ये हमला प्री प्लान बताया जा रहा है, यानी पहले से ही ये षड्यंत्र रचा गया था। नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर, मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। तो मेघालय से ये बड़ी खबर है। मेघालय में सीएम ऑफिस पर भीड़ ने हमला किया है, जिसमें TMC समेत 22 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। यानी TMC के नेता भी इस हमले में शामिल है, जिसकी गिरफ्तारी इस पूरे मामले में हुई है। लेकिन एक बेहद गंभीर मामला जो कि मेघालय से सामने आया है, क्योंकि जिस वक्त भीड़ ने ये सीएम ऑफिस पर हमला किया है उस वक्त मेघालय के मुख्यमंत्री Conrad Sangma मेघालय के जो सीएम ऑफिस है उसमें मौजूद थे। यानी उस ऑफिस में मुख्यमंत्री की मौजूदगी में ये भीड़ ने हमला किया है और पुलिस का ये कहना है कि ये हमला प्री प्लान था, पहले से ही ये साजिश रची गई थी। हमले के 26 आरोपियों की पहचान हो चुकी है, 22 लोगों की गिरफ्तारी हुई है, जिसमें TMC के नेता भी शामिल हैं। तो लगातार इस पूरे मामले में एक के बाद एक खुलासे जो हो रहे हैं, शक की जो सुई है वो TMC के इर्द गिर्द ही घूम रही है, क्योंकि मेघालय में हाल ही में चुनाव हुए थे जहां नेशनल पीपल्स पार्टी BJP गठबंधन की सरकार है और मुख्यमंत्री हैं Conrad Sangma. वहीं TMC की अगर बात की जाए तो TMC और Congress जैसी पार्टियां जो हैं वहां विपक्ष में हैं, लेकिन जो फिलहाल जानकारी इस पूरे मामले में निकलकर सामने आ रही है वो ये कि TMC के नेताओं ने ही भीड़ को इस हमले के लिए उकसाया था, जिसके बाद भीड़ ने सीएम ऑफिस पर हमला किया है और इस हमले में कई सुरक्षाकर्मी भी घायल हुए हैं। तस्वीरें इस बात को बयां कर रही है कि किस तरीके से मुख्यमंत्री को टारगेट किया गया, जिसमें सुरक्षाकर्मी भी घायल हुए हैं। तो मेघालय के मुख्यमंत्री Conrad Sangma के तुरा में जो कार्यालय है उनका, वहां पर भीड़ ने ये पथराव किया है और इस घटना में 5 सुरक्षाकर्मी घायल हुए हैं। जब भीड़ ने इस घटना को अंजाम दिया तो उस वक्त संगमा जो थे वो अपने ऑफिस के भीतर ही बैठे हुए थे, यानी मुख्यमंत्री इस पूरी घटना में बाल बाल बचे हैं। भीड़ ने उन्हें टारगेट किया और आरोप जो लग रहे हैं पुलिस के मुताबिक भी जो जानकारी सामने आई है वो ये कि TMC के दो नेताओं ने भीड़ को उकसाया है, जिसके बाद भीड़ ने मुख्यमंत्री को टारगेट किया है। आपको ये भी बता दें कि गारो हिल्स स्थित सोसाइटी ग्रुप तुरा में शीतकालीन राजधानी की मांग कर रहा है। इसको लेकर लोग भूख हड़ताल पर भी वहां पर हैं।
चौदह दिन से ये भूख हड़ताल चल रही थी, जिसके बाद मुख्यमंत्री संगमा आंदोलनकारी समूह के साथ अपने ऑफिस में बैठक कर रहे थे। दरअसल जो जानकारी इस पूरे मामले में फिलहाल निकलकर सामने आई है वो ये कि गारो हिल्स में जो सोसाइटी ग्रुप तुरा है उसमें शीतकालीन राजधानी की मांग कर रहा है। इसको लेकर भूख हड़ताल उन लोगों की जारी है। चौदह दिन से ये भूख हड़ताल चल रही, जिसके बाद सीएम संगमा ने आंदोलनकारी ग्रुप के साथ ऑफिस में मीटिंग की और ऑफिस में जब वो मीटिंग कर रहे थे तभी आ, कई जो ग्रुप थे जो कि प्रदर्शन कर रहे हैं वो वहां पर पहुंचे। हालांकि मुख्यमंत्री और गुटों के बीच बैठक शांतिपूर्ण तरीके से चल रही थी। इस बीच भीड़ मुख्यमंत्री ऑफिस के बाहर इकट्ठा हो गई और पथराव करने लगी। भीड़ को आ, हटाने के लिए पुलिस को आंसू गैस के गोले दागने पड़े। इनके प्रदर्शनकारी और अधिक उग्र हो गए और जमकर पथराव किया। इसमें पांच सुरक्षाकर्मी घायल हुए हैं। यानी एक जो भूख हड़ताल कई ग्रुप की वहां पर चल रही थी जो कि शीतकालीन राजधानी की मांग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री इस पूरे मामले को सुलझाने की कोशिश उन तमाम प्रदर्शनकारियों के साथ कर रहे थे। बैठक चल रही थी लेकिन तभी भीड़ उग्र हो गई और इस तरीके से मुख्यमंत्री हैं जो मेघालय के संगमा, उन्हें टारगेट पर लिया गया, उन्हें निशाने पर लिया गया, उनके कार्यालय पर यह तोड़फोड़ की गई है। और बताया यह भी जा रहा है कि तुरा में जो मुख्यमंत्री का कार्यालय है वहां पर स्थिति जो है वो बेहद तनावपूर्ण बनी हुई है। मुख्यमंत्री संगमा सरकार में मंत्री मार्कुइस एन मराक और कई अधिकारी कार्यालय में हैं। मुख्यमंत्री ने आंदोलनकारी समूह को शिलांग चर्चा के लिए आमंत्रित किया है। ये चर्चा आठ या नौ अगस्त को हो सकती है। तो ये पूरा मामला है जिसको लेकर अब कहीं ना कहीं मेघालय में जो स्थिति है वो जाहिर तौर पर तनावपूर्ण बनी हुई है। लेकिन यहां सवाल ये उठता है कि पश्चिम बंगाल में लगातार TMC जो है वो हिंसा का खूनी खेल खेल रही है। लगातार पश्चिम बंगाल में TMC के जो कार्यकर्ता हैं वो वहां आम जनता से लेकर तमाम अलग-अलग पार्टियों के जो कार्यकर्ता हैं उन्हें निशाने पर ले रहे हैं, उन्हें टारगेट कर रहे हैं, उनकी हत्याएं हो रही हैं। इस पूरे मामले को लेकर पश्चिम बंगाल में साफ तौर पर जो स्थिति है वो तनावपूर्ण नजर आ रही है। बीते कई दिनों से जब से पंचायत चुनाव पश्चिम बंगाल में हुए हैं, लेकिन अब TMC जो है कहीं ना कहीं ये हिंसा का खेल जो है वो मेघालय में भी कर रही है और मेघालय में ये TMC के ही दो नेताओं पर आरोप है कि उन्होंने इस भीड़ को उकसाया है, क्योंकि विपक्ष की भूमिका में वहां पर TMC है। तो ऐसे में TMC पर भीड़ को उकसाने का आरोप और उसके बाद खबर यह है कि TMC समेत बाईस लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है। लेकिन ये स्थिति बेहद गंभीर भी हो सकती थी। मुख्यमंत्री की सुरक्षा को लेकर भी बड़ा सवाल, जो कि संगमा ऑफिस में मौजूद थे, वो मीटिंग इन तमाम प्रदर्शनकारियों के साथ कर रहे थे ताकि मामले को सुलझाया जाए। लेकिन तभी जब पुलिस ने इस भीड़ को हटाने की कोशिश की तो वहां पर ये भीड़ उग्र हुई, जिसके बाद पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े और पुलिस पर ही उल्टा जो है ये भीड़, जो बेकाबू भीड़ थी, वो कहीं ना कहीं पुलिस को टारगेट करने लगी, जिसमें पांच पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर जाहिर तौर पर राज्य सरकार, राज्य की पुलिस बेहद गंभीर दिखाई दे रही है और अब तक जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक 22 आरोपियों की गिरफ्तारी जो है इस पूरे मामले में हुई है। तो बेहद गंभीर मामला जो कि मेघालय से सामने आया है, लेकिन मेघालय में भी मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की पार्टी TMC के गुंडों की गुंडागर्दी जो है वो देखने को मिली है। एक तरफ ममता बनर्जी सरकार पर आरोप लगाती है, वो केंद्र सरकार पर हमले बोलती है कि BJP जो है वो गुंडागर्दी कर रही है पश्चिम बंगाल में, लेकिन मेघालय जहां पर एनपीपी यानी नेशनल पीपल्स पार्टी की सरकार है, जहां BJP उनके साथ गठबंधन में है, लेकिन वहां पर भी किस तरीके से मुख्यमंत्री को, उनकी पार्टी को टारगेट किया जा रहा है, ये फिलहाल मेघालय से जो तस्वीरें सामने आई हैं वो साफ तौर पर बयां कर रही है। वहीं लगातार इस पूरी घटना को लेकर अब मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उनकी पार्टी पर भी सवाल उठ रहे हैं, जिस तरीके से उनकी पार्टी के नेताओं की गिरफ्तारी हुई है और जाहिर तौर पर उन्हें जवाब देना होगा कि आखिर ये TMC के नेताओं ने इस भीड़ को क्यों उकसाया, मकसद क्या था, क्या मुख्यमंत्री की जान लेना मकसद था? जिस तरीके से ये भीड़ बेकाबू तरीके से जो है हमलावर नजर आई ऑफिस पर, और बताया ये जा रहा है कि काफी नुकसान जो है वो सीएम ऑफिस को पहुंचा है। बताया ये भी जा रहा है कि पांच पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। ये भूख हड़ताल चल रही थी जिसको सुलझाने की कोशिश जो है इस पूरे मामले को वो मुख्यमंत्री कर रहे थे अपने ऑफिस में ही बैठकर, लेकिन किस तरीके से ये जो भीड़ थी वो बेकाबू हुई और किस तरीके से सीएम ऑफिस में कहीं ना कहीं तोड़फोड़ की गई है, ये फिलहाल बड़ी जानकारी है जो मेघालय से सामने आई है। लेकिन TMC पर गंभीर आरोप कि TMC के नेताओं के उकसाने पर ये भीड़ उग्र हुई और ये एक प्री प्लान जो है हमला था, यानी पहले से ही तैयारी पूरी कर ली गई थी कि मुख्यमंत्री ऑफिस आएंगे और तब ये हमला किया जाएगा। फिलहाल पुलिस की ओर से यही जानकारी इस पूरे मामले में दी गई है। आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।